ओम नमः शिवाय। आज है सावन का चौथा सोमवार। इस बार सावन में पांच सोमवार हैं। सावन मंडे से ही शुरू हुआ और मंडे को ही समाप्त हो रहा है, लेकिन अगला सोमवार रक्षाबंधन का त्योहार लेकर आएगा, तो अगले सोमवार को ज्यादातर बात रक्षाबंधन की ही होगी। लेकिन अभी आपको सावन के चौथे सोमवार की एक खास जानकारी देनी है। आज आपको सावन का वो दान बताऊंगी जो एक मुट्ठी दान करने से आप करोड़पति बन सकते हैं। कुछ ही दिन बाकी हैं, कर लीजिएगा। आज आपको सपने में शिवजी के दर्शन के बारे में बताऊंगी। अगर सावन में दर्शन दे दिए तो समझ लीजिए शिव कृपा मिल गई। और आज सावन में कृष्ण मंत्रों की जानकारी भी दूंगी। ये मंत्र आपको जन्माष्टमी तक जपने हैं। आज आपको पांचों महा उपाय मैं सावन से जुड़े हुए ही बताऊंगी। तो आज का पहला महा उपाय जानिए। क्या अपनी आमदनी बढ़ाना चाहते हैं आप? तो सावन के महीने में किसी भी दिन घर में पारद शिवलिंग की स्थापना करें और उसकी विधि से अच्छे से पूजा अर्चना करें। इसके बाद जो मंत्र बताने जा रहे हैं इसका 108 बार जाप करें। ऐंग ह्रीं श्रींग ओम नमः शिवाय श्रीम ह्रीम एम। हर मंत्र के साथ बिलपत्र पारद शिवलिंग पर जरूर चढ़ाएं। बिलपत्र तीनों दलों पर लाल चंदन से आपको एम ह्रीम श्रीम इसी तरह में इसी क्रम में लिखना है। अंतिम 108वें बिलपत्र को शिवलिंग पर चढ़ाने के बाद निकाल लें और उसे अपने पूजा स्थान पर रखकर डेली उसकी पूजा करें। माना जाता है ऐसा करने से आमदनी में बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। आज है सावन का चौथा सोमवार और रक्षाबंधन तक सावन रहेगा, तो अभी आपके पास कुछ वक्त बचा है, करीब एक हफ्ते का। आपको अपने संकट मिटाने के लिए शिवजी से प्रार्थना करनी है। सावन के उपाय जान लीजिए। आपके विवाह में अड़चन आ रही हो तो रोज शिवलिंग पर केसर मिला हुआ जरा सा दूध चढ़ाएं। इससे जल्दी ही आपके शादी के योग बनने लगेंगे। सावन में रोज नंदी जैसे बैल को हरा चारा खिलाएं। इससे जीवन में सुख समृद्धि आएगी, मन खुश रहेगा। पूरे महीने में रोज गरीबों को भोजन कराएं। इससे आपके घर में कभी अन्न की कमी नहीं होगी। साथ साथ पितरों की आत्मा को शांति भी मिलेगी। रोज सुबह जल्दी उठकर स्नान कराने के बाद किसी शिव मंदिर में जाएं और भगवान शिव को जल से अभिषेक करें और उन्हें काले तिल अर्पण करें। इसके बाद मंदिर में कुछ देर बैठकर मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। रोज किसी नदी या तालाब जाकर आटे की गोलियां मछलियों को खिलाएं। जब तक ये काम करें मन ही मन भगवान शिव का ध्यान करते रहें। ये धन प्राप्ति का बहुत ही सरल उपाय है। भगवान शिव को तिल चढ़ाने से रोगों का नाश होता है, लेकिन डॉक्टर को दिखाते रहना है। भगवान महादेव को जौ अर्पित करने से सुख में वृद्धि होती है।
जो अपने जीवन में सुख चाहता है उसे सावन में ये उपाय करना चाहिए। आज है सावन का चौथा सोमवार। अब बस एक सोमवार और बाकी है, लेकिन इन दिनों में मेरी बताई चीजों में से कुछ भी आपको सावन में सपने में दिखाई दे दिए तो समझ जाइए कि आपका जीवन बदलने वाला है। जान लीजिए किस बारे में बात हो रही है। अगर सावन में आपको सपने में शिवलिंग दिखाई दे जाए तो इसका मतलब ये कि जिंदगी में कुछ शुभ होने वाला है। ये प्रॉपर्टी मिलने का इशारा भी है। ऐसा होने पर आप किसी मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं। अगर आपको सपने में चांद दिखाई दे जाए तो जान लीजिए आधा चांद शिवजी का प्रतीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप किसी बड़े रिजल्ट का वेट कर रहे हैं तो आपको सफलता मिल सकती है। शिवजी की कृपा आपके साथ ही है। अगर आपको कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दिखाई दे जाए तो आपको बता दूं कि डमरू भी शिवजी का प्रतीक है। इसका मतलब ये हुआ कि नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है, लाइफ में कुछ पॉजिटिव होने का संकेत है। अगर सपने में शिव मंदिर दिख जाए, शिव का मंदिर ही दिख जाए, तो समझ लीजिए कि आपकी कोई पुरानी बीमारी या किसी खास की कोई पुरानी बीमारी ठीक हो सकती है। कम से कम राहत मिलेगी, इलाज अच्छे से होगा। लेकिन हाँ, डॉक्टर की सलाह लेना ना भूलें। अगर सपने में शिवजी के अर्धनारेश्वर रूप के दर्शन हुए तो समझ लीजिएगा शादी होने के योग बन रहे हैं। सोमवार का व्रत रखना शुरू कर दीजिएगा, महादेव कल्याण करेंगे। आज का दूसरा महा उपाय जानने का वक्त आ गया है। क्या बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है? ऐसे में सावन में किसी भी दिन भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग का दूध और काले तिल से अभिषेक करें। थोड़ा सा अभिषेक के लिए तांबे के बर्तन को छोड़कर किसी भी दूसरे मेटल के बर्तन का उपयोग आप कर सकते हैं। अभिषेक करते समय ओम जू स इस मंत्र का जाप करते रहें। इसके बाद भगवान शिव से बीमारी भगाने की प्रार्थना करें। भगवान शिव की कृपा आप पर जल्दी ही हो जाएगी, रोग मुक्त हो जाएंगे। लेकिन डॉक्टर की सलाह और इलाज जरूर लेते रहें, उसको रोकना नहीं है। साथ में आप ये उपाय कर सकते हैं। शिव का और स्फटिक का बहुत गहरा संबंध है। सावन के चौथे सोमवार के मौके पर आपको स्फटिक की माला के बारे में कुछ खास बताना चाहती हूँ। सावन में स्फटिक की माला पहनने से आपके कई संकट दूर हो जाते हैं। आइए आपको बताती हूँ कैसे। मान्यता यह है कि स्फटिक को धन की देवी लक्ष्मी जी का स्वरूप माना गया है, जिसके गले में हार की तरह यह धारण किया जाता है। स्फटिक निर्मल होता है, बिना रंग का होता है, पारदर्शी होता है। विधि विधान और श्रद्धा से स्फटिक को गले में धारण करना चाहिए।
सारे काम में सफलता मिलती है और वाद विवाद खत्म होते हैं। इसके अलावा स्फटिक की माला धारण करने से कहीं दुश्मन का कोई भी डर नहीं सताता। किसी जरूरी काम में जा रहे हैं तो घर से बाहर जाने से पहले अगर माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने के बाद स्फटिक की माला धारण करके जाया जाए तो ऐसा माना जाता है कि काम जरूर पूरा होता है और सफलता मिलती है। अगर आपके घर परिवार में गरीबी हमेशा रहती है, तंग करती है, तो स्फटिक रत्न को गंगा जल से पवित्र करने के बाद मंत्रों से शुद्ध करके पूजा स्थल पर रखना शुभ होता है। इसके साथ साथ धन प्राप्ति के लिए भी माता लक्ष्मी के मंत्र ओम श्रीम लक्ष्मी नमः का कम से कम एक माला का जाप करना ही होता है। अगर आपकी दुकान है या आपका कारोबार है तो आपको स्फटिक की माला को अपने गले में रखना चाहिए। इससे आपका मुनाफा बढ़ेगा और फायदा होगा। उपाय करते समय ये ध्यान जरूर रखना है कि जिस तिजोरी में स्फटिक की माला रखनी है उसका दरवाजा उत्तर दिशा में खुले, नहीं तो खर्चा बढ़ जाएगा। वैसे भी वास्तु के मुताबिक पैसे की जगह दक्षिण होनी चाहिए और जब उसे खोला जाए तो उसका मुख उत्तर की तरफ होना चाहिए। अभी आपको स्फटिक के कुछ और उपाय और बताऊंगी, शो पर बने रहें, लेकिन पहले एक और जरूरी जानकारी। सावन में आपको एक बात का ख्याल जरूर रखना है, आपको शिवजी की पूजा करते समय सात चीजें नहीं चढ़ानी है। आप गलती से भी गलती ना करें, इसलिए मैं आपको पहले ही सारी जानकारी दे देती हूँ, ध्यान से सुनिए। हिंदू धर्म में शंख को बहुत ही पवित्र माना जाता है और पूजा में लगभग सभी कामों में शंख का प्रयोग होता है, लेकिन शिवलिंग पर शंख से जल नहीं चढ़ाना चाहिए, ऐसा करना मना किया गया है। तुलसी भी बेहद पवित्र मानी जाती है और साथ ही पूजा में इसका प्रयोग होता है, लेकिन तुलसी को भगवान शिव पर चढ़ाना मना है। ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्हें इस बात की जानकारी नहीं है, इसीलिए आपको ये जानकारी दे रही हूं ताकि भोलेनाथ की पूजा में तुलसी का इस्तेमाल जो लोग करते हैं वो ना करें। ऐसे कई धार्मिक काम हैं जिसे हल्दी के बिना पूरा नहीं माना जाता, लेकिन भगवान शिव को हल्दी अर्पित नहीं की जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि हल्दी स्त्री के श्रृंगार में इस्तेमाल होती है और इसीलिए इसे शिवलिंग पर नहीं चढ़ाया जाता है। भोलेनाथ को लाल रंग के फूल नहीं चढ़ाए जाते हैं, साथ ही केतकी और केवड़े के फूल चढ़ाना भी मना है। भगवान शिव को सफेद रंग के फूल चढ़ाने चाहिए, इससे वो जल्दी प्रसन्न होते हैं। भगवान भोलेनाथ पर हमेशा पीतल, कांसे या अष्ट धातु के बर्तन या लोटे से ही जल चढ़ाना चाहिए, लोहे या स्टील के बर्तन से नहीं।
शिव जी की पूजा में नारियल का इस्तेमाल तो कर सकते हैं, लेकिन शिवलिंग पर नारियल का पानी नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि शिवलिंग पर चढ़ाई जाने वाली सारी चीजें निर्मल होनी चाहिए, यानी कि जिसका सेवन ना किया जा सके। सिंदूर या कुमकुम महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए लगाती हैं। भगवान शिव विध्वंसक हैं, इस रूप में जाने जाते हैं, इसीलिए शिवलिंग पर सिंदूर या कुमकुम नहीं चढ़ाया जाता, बल्कि चंदन से उनकी पूजा होती है। अब आज का तीसरा महा उपाय क्या है, ये बात करते हैं, इस बारे में आपको बताते हैं। क्या दिमाग तेज करना है आपको, खासतौर पे बच्चों के लिए ये उपाय है। सुगंधित तेल से भगवान शिव का अभिषेक करें थोड़ा सा, और घर की सुख समृद्धि में वृद्धि होगी इससे। और तेज दिमाग के लिए शक्कर मिले हुए दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें, पर अच्छे से रब करें, देखिए कैसे दिमाग तेज होता है। सावन में आपको दान भी करना चाहिए और सही दान करना चाहिए। जैसे मैंने कहा, अभी सावन खत्म होने में वक्त है, आपको दान जरूर करना चाहिए। कौन सा दान करना है वो बता देती हूँ। सावन में जरूरतमंदों को और गरीबों को ऋतुफल, अन्न, वस्त्र, दक्षिणा, शिव पुराण ग्रंथ दान करने से मन की इच्छा का फल प्राप्त होता है। शिव पुराण में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए अलग-अलग अन्न का दान मनोकामना की पूर्ति के हिसाब से बताया गया है। जो भक्त अपनी मनोकामना के मुताबिक सावन में शिवजी को अन्न अर्पित करते हैं, उनका दान करते हैं, उन्हें सारे सुखों की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं सावन के महीने में सात अन्न का दान करने से भक्तों को शिव कृपा मिलती है, कैसी मिलती है, सारी जानकारी देती हूँ। सावन के महीने में शिवलिंग का अभिषेक करते हैं, आप जानते ही हैं, इससे शिव कृपा प्राप्त होती है। सावन में चावल का दान करने से लक्ष्मी कृपा के साथ साथ धन लाभ होता है। सावन के महीने में शिवलिंग का अभिषेक तिल से करने से, तिल का दान करने से मन शुद्ध होता है। सावन में तिल का दान करने से विचारों से, विचार के जो पाप हैं उससे मुक्ति मिलती है। सावन में गेहूं चढ़ाने से, गेहूं का दान करने से संतान सुख मिलता है। सावन में शिवलिंग पर मूंग चढ़ाने से, दान करने से मनोकामना पूरी होती है। सावन में शिवलिंग पर अरहर के पत्ते और दाल चढ़ाने से सारे दुख दूर हो जाते हैं। सावन में शिवलिंग पर जौ चढ़ाने और दान करने से सुखों की प्राप्ति होती है। सावन के महीने में काले उड़द शिवलिंग पर चढ़ाकर अभिषेक करने से, दान करने से कई तरीके की बीमारियां दूर होती हैं। जो भक्त सावन में सात अन्न से शिवलिंग का अभिषेक करते हैं और उसके बाद उसको दान करते हैं, उन्हें भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलने के साथ साथ जीवन की सारी मुश्किलों से छुटकारा मिल जाता है और सुखों की प्राप्ति होती है। जो आप भी करें सावन में सात अनाजों का दान और पाएं हर तरीके की कृपा, शिव जी की कृपा।
सावन में शिव जी की पूजा और मंत्रों के साथ श्री कृष्ण की पूजा का भी महत्व है। अगर आप सावन से लेकर श्री कृष्ण जन्माष्टमी तक श्री कृष्ण की आराधना करते हैं तो मोक्ष होता है। मोक्ष मतलब किसी भी प्रॉब्लम और सिचुएशन से राहत और मनचाहा फल मिलता है। आपको राशि के मुताबिक कौन सा मंत्र का जाप करना है वो जानिए। मेष राशि के लोग ओम विश्व रूपाय नमः का जाप करें। अगर मेष राशि वाले इस मंत्र का जाप करते हैं तो उनके जीवन में धन ऐश्वर्य का भंडार भर जाता है। वृषभ राशि वाले लोग ओम उपेंद्र नमः का जाप करें। अगर जीवन में खुशियां लानी है तो वृषभ राशि वाले लोग इस मंत्र का पाठ जरूर करें। मिथुन राशि वाले लोग ओम अनंताय नमः का जाप करें। घर भरना है, अन्न का भंडार भरना है तो कृष्ण जी को प्रसन्न करें, इस मंत्र का जाप करें। कर्क राशि वाले लोग ओम दयानिधि नमः का जाप करें। इस मंत्र से ईश्वरीय कृपा आप पर सदैव बनी रहती है। सिंह राशि वाले लोग ओम ज्योतिरादित्याय नमः का जाप करें। सिंह राशि वालों को इस मंत्र का जाप हमेशा करना चाहिए। कन्या राशि वाले लोग ओम अनिरुद्धाय नमः का जाप करें। सुबह स्नान आदि करने के बाद इस मंत्र का जाप करने से भगवान कृष्ण आप पर अपनी अनुकंपा बरसाते हैं। तुला राशि के लोग ओम हिरण्यगर्भाय नमः का जाप करें। तुला राशि वालों के लिए इस मंत्र का जाप कृष्ण कन्हैया के करीब लाने में काम करता है। वृश्चिक राशि वाले लोग ओम अच्युताय नमः का जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से ईश्वर का सानिध्य बना रहता है। धनु राशि वाले लोग ओम जगत गुरुवे नमः का जाप करें। अगर एक महीने तक कृष्ण के इस खास मंत्र का जाप कर लेंगे तो आप पर उनकी कृपा बनी रहेगी। मकर राशि वाले लोग ओम अजयाय नमः का जाप करें। इस मंत्र का अगर जाप करते हैं तो मकर राशि वालों के घर रोटी, कपड़े और मकान की कभी कमी नहीं रहती। कुंभ राशि वाले लोग ओम अनादिय नमः का जाप करें। सुबह नहाने के बाद इस मंत्र का जाप करने से भगवान कृष्ण आप पर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। इसलिए कुंभ राशि वालों को रोज इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मीन राशि वाले लोग ओम जगन्नाथाय नमः का जाप करें। घर भरना है, अन्न का भंडार भरना है, खुशियां लानी है तो मीन राशि वाले लोग इस मंत्र का जाप जरूर करें। आज का चौथा महा उपाय जानते हैं। क्या मनोकामना पूरी करनी है आपने? तो रोज 21 बिल पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। साथ ही एक मुखी रुद्राक्ष भी अर्पण करें। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है, तो चलिए एक बार फिर से कुछ इंटरेस्टिंग चीजें जान लीजिए।
क्योंकि सावन का सोमवार है, एक खास टिप आपको देना चाहूंगी। देखिए, सावन का सोमवार है, ये बहुत खास मौका है अपना चंद्र मजबूत करने के लिए। अपनी मदर के घर से, अगर आपकी मदर साथ नहीं रहती हैं, शादी हो गई है तो वैसे ही नहीं रहती होंगी, और अगर आप लड़के हैं तो भी अपनी मदर के घर से कच्चे चावल ले आइए। सावन का सोमवार है, आज ही दिन करना है, नहीं तो अगले सोमवार पर भी कर सकते हैं। कच्चे चावल लाकर उसे सफेद कपड़े में बांधकर नॉर्थ वेस्ट में रख लीजिए। ऐसा करने पर आपका चंद्रमा मजबूत हो जाएगा, उच्च के चंद्रमा के रिजल्ट मिलने लगेंगे, जिससे आपका मन खुश-खुश रहेगा, आप पॉजिटिव सोच के रहेंगे, आपको फाइनेंशियली भी फायदा होगा। ये उपाय कर कर देखिए। फेसबुक पर वैशाली अग्रवाल ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। वैशाली पढ़ाई में ध्यान लगाने के उपाय जानना चाहती हैं। वैशाली, अगर पढ़ाई में मन लगाकर बैठना है तो अपनी सीट के पास तीन फीट के अंदर अंदर मोरपंख को चिपका दीजिए और तीन मोरपंख होने चाहिए। और पढ़ने से पहले नाभि के अंदर हल्दी का तिलक लगाकर बैठेंगे और उत्तर या पूर्व दिशा, नॉर्थ या ईस्ट की तरफ चेहरा कर कर बैठेंगे तो पढ़ाई में मन जरूर लगेगा। शो के अंत में आपको आज का पांचवा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या लगातार घर में कोई ना कोई परेशानी बनी रहती है? अगर आपके घर में किसी भी तरीके की परेशानी हो तो सावन में रोज सुबह घर में गंगा जल का छिड़काव करें और गूगल की धूप दें। देखिए घर से परेशानी झटपट गायब होगी। कल आपसे बात करूंगी मांगलिक दोष पर। अगर आपको लगता है मांगलिक दोष है, कहीं कोई अनहोनी ना हो जाए, शादी के बाद दिक्कतें ना आ जाए, कल इस बारे में ढेर सारी बातें करूंगी। और समय पे आइएगा और जिन जिन को हो उनके डाउट्स को क्लियर कीजिएगा। लेकिन कल बात करेंगे, अभी चलती हूँ। ओम नमः शिवाय।